सौंफ की उन्नत खेती कैसे कर सकते हैं, इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है इंसेक्ट्स के बारे में, जिसको हम मोला या एफिड्स के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे एक सत्तर मैंने लेके रखा है, जिसके अंदर आपको दिख रहा है कि एफिड्स का अटैक बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे इस कंडीशन में उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इसके बारे में हम पूरा डिस्कस करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे डिस्कस करने से पहले एक चीज़ बता दूँ मैंने, तो यहाँ पे कि एफिड्स का अटैक किस स्टेज में है वो भी देखना पड़ेगा। चलो हम शुरुआत करते हैं स्टेज वन से। स्टेज वन जिसको हम फ्लावरिंग स्टेज बोलते हैं, जहाँ पे फ्लावर्स की संख्या हंड्रेड परसेंट होती है और सीड्स की संख्या जीरो परसेंट होती है। यहाँ पे आपको फोटो में दिख रहा है कि जो भी फ्लावर्स है वो बहुत सारे हैं, तो इसको हम फ्लावरिंग स्टेज में कंसिडर कर सकते हैं। तो इस स्टेज में सबसे इंपॉर्टेंस होता है मधुमक्खी, यानी कि मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल की तरफ जाते हैं, जिसको हम क्रॉसिंग बोलते हैं, जिसकी वजह से सीड्स बनना स्टार्ट होते हैं। अगर मधुमक्खी को कोई भी नुकसान हुआ तो आपकी फसल की प्रोडक्शन में बहुत सारा फर्क आ सकता है। तो यहाँ पे मधुमक्खी का नुकसान कैसे रोका जा सके कि अगर हम जो पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं उससे हमारे जो अटैक्स है वो भी कम हो जाए और मधुमक्खी को भी कोई नुकसान ना हो, तो वो चीज़ का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमारी जो भी पेस्टिसाइड है उसके पीछे एक टैग लगा हुआ होता है, तो उस टैग में अगर वो ग्रीन टैग है, ब्लू टैग है, येलो है या रेड है, वो हमें चेक करना है। अगर ग्रीन टैग है तो वो मधुमक्खी को कोई भी नुकसान नहीं करेगा, अगर वो ब्लू टैग है तो थोड़ा बहुत नुकसान करेगा, लेकिन मधुमक्खी इतनी ज़्यादा डैमेज नहीं होगी। और अगर येलो टैग है और रेड टैग है तो मधुमक्खी को बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है। तो ये चीज़ों हमें ध्यान रखना है। तो हमें इनिशियल पीरियड में इस स्टेज के अंदर हमें ग्रीन टैग या ब्लू टैग का ही यूज़ करना है, यहाँ पे येलो टैग और रेड टैग का यूज़ नहीं करना। तो चलो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो अगर फ्लावरिंग स्टेज में इंसेक्ट का अटैक बहुत ही ज़्यादा कम है तो उस कंडीशन में हमें यहाँ पे बायो आर तीन सौ तीन करके एक ऑर्गेनिक बेस्ड पेस्टिसाइड आती है, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो इसके काम की बात करूँ तो ये रस चूसक जो कि कीड़े हैं उसको धीरे धीरे कम्प्लीटली कंट्रोल कर लेगा। और यहाँ पे माइक्रोन्यूट्रिएंट भी इसके अंदर ऐड किए गए हैं, जिसकी वजह से वो ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा हेल्प कर लेगा। इसके डोज की बात करूँ तो वन से one point five M L पर लीटर के हिसाब से यूज़ करना है। अगर इसकी कॉस्ट की बात करूँ तो मैं सिक्सटी से सेवेंटी रुपीज़ पर पंप का कॉस्टिंग बैठ जाएगा। अगर इसके रिजल्ट की बात करूँ तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देगी। तो ये दवा एक एक्चुअली ऑर्गेनिक बेस है, इसलिए ये मधुमक्खी को थोड़ा भी नुकसान नहीं पहुंचाती और आपकी फसल में इंसेक्ट को कंट्रोल भी अच्छे से कर लेती है। अगर फ्लावरिंग स्टेज में इंसेक्ट का अटैक ज़्यादा है तो उस कंडीशन में आपको दवाई को चेंज करना है। यहाँ पे यूपीएल की उलाला करके दवाई आती है जो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दे देती है। अगर इसके काम की बात करो तो ये इंसेक्ट को धीरे धीरे कंट्रोल करती है। तो आप जब भी दवाई डालोगे उसके दो या तीन दिन के बाद इसका रिजल्ट देखना स्टार्ट हो जाएगा। अगर इसकी टैग की बात करो तो ये ब्लू कलर में आती है, जिसकी वजह से वो मधुमक्खी को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुँचाती। अगर इसकी कॉस्ट की बात की जाए तो सिक्सटी से सेवेंटी रुपीज़ पर पंप का कॉस्टिंग बैठ जाता है और सात सौ रुपये पर एकड़ का कॉस्टिंग बैठ जाता है। अगर इसकी डोज की बात करूँ तो मैं छः से आठ ग्राम पर पंद्रह लीटर पानी के अंदर यूज़ करना है। अगर रिजल्ट की बात की जाए तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देती है। चलो अगर स्टेज टू में जहाँ पे फ्लावरिंग भी पचास परसेंट होते हैं, सीड्स भी पचास परसेंट होते हैं, तो उस कंडीशन में हमें दवाई को थोड़ा चेंज करना है। अगर अटैक बहुत ही कम है, लोअर अटैक में है, तो उस कंडीशन में आप पहले जो दवाई हमने यूज़ की यूपी, यूपीएल की उलाला, उसी को यूज़ करना है। लेकिन यहाँ पे आपको डोज रखना है आठ ग्राम पर पंद्रह लीटर के हिसाब से।
अगर अटैक थोड़ा सा ज़्यादा है तो उस कंडीशन में सिर्फ और सिर्फ ये उलाला को यूज़ करने से आपका रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इसके लिए आपको कोई भी कॉन्टैक्ट साइड इंसेक्टिसाइड को यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे उलाला के साथ दो कॉन्टैक्ट साइड इंसेक्टिसाइड को हम यूज़ कर सकते हैं। तो एक तो पहला है मेलाथियन, जो एक कॉन्टैक्ट टाइप इंसेक्टिसाइड है, इसको हम अगर इसके अंदर यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे उसके काम की बात करूँ तो ये बहुत ही फास्ट रिजल्ट दे देगी, क्योंकि इसमें कॉन्टैक्ट टाइप इंसेक्टिसाइड भी है। अगर इसकी टैग की बात करूँ तो दोनों में ब्लू टैग है। क्योंकि कॉस्टिंग की बात की जाए तो एटी से नाइन्टी रुपीज़ पर पंप की कॉस्टिंग बैठ जाएगी। और डोज की बात की जाए तो यहाँ पे उलाला को आठ ग्राम पर पंद्रह लीटर के हिसाब से यूज़ करना है और मेलाथियन को वन एम एल पर लीटर के हिसाब से यूज़ करना है। अगर यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी है, यहाँ पे अगर आप उलाला के साथ मेलाथियन को मिक्स ना करके यहाँ पे सुपरस्टार करके एक दूसरी दवाई आती है जिसमें बाइफेंथ्रिन टेन परसेंट आता है, इसको भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे डोज की बात करूँ तो मैं पाँच एम एल पर पंद्रह लीटर के हिसाब से सुपरस्टार को और उलाला को आठ ग्राम पर पंद्रह लीटर के हिसाब से दोनों को मिक्स करके यूज़ करना है। और उसके टैग की बात करूँ तो यहाँ पे सुपरस्टार है, उसका येलो टैग है, तो थोड़ा बहुत उसको मधुमक्खी को नुकसान करेगा। लेकिन यहाँ पे हमने बाइफेंथ्रिन का जो डोज है ना उसको बहुत ही कम रखा है, इससे कोई भी मधुमक्खी को नुकसान नहीं करेगा। चलो अब स्टेज थ्री की बात करूँ तो जहाँ पे फ्लावर्स जीरो परसेंट होते हैं और सीड्स हंड्रेड परसेंट होते हैं। तो इस कंडीशन में फ्लावर्स नहीं होते तो आपका जो मधुमक्खी का इन्वॉल्वमेंट है वो भी थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड को यूज़ कर सकते हो। तो हमारे लिस्ट में सबसे पहला है सुपरस्टार, जो हमने पहले भी देख चुके हैं, जो बाइफेंथ्रिन टेन परसेंट आता है। तो इसकी डोज की बात करूँ तो टेन एम एल पर पंद्रह लीटर के हिसाब से यूज़ करना है और उसकी काम की बात करूँ तो बहुत ही फास्ट रिजल्ट दे देगा। तो आपको बीस मिनट के अंदर ही आपको उसका रिजल्ट देखना स्टार्ट हो जाएगा। अगर कॉस्टिंग की बात करूँ तो टेन रुपीज़ पर पंप के हिसाब से कॉस्टिंग बैठ जाएगी, जो बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल है। और दूसरा जो हमारे इस लिस्ट में दूसरा आता है जो है मेलाथियन, जो टस करके आता है, शिवालिक कंपनी का है ये। तो यहाँ पे आपके डोज की बात करो तो टू एम एल पर लीटर के हिसाब से जिसको यूज़ करना है। उसकी वर्क की बात करो तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देगी और बहुत ही फास्ट रिजल्ट दे देगी। तो बीस मिनट के अंदर इसका भी रिजल्ट देखना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि कॉस्टिंग की बात करो तो ये पंद्रह से बीस रुपये पर पंप के हिसाब से कॉस्टिंग बैठ जाएगी। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है गुजरात एग्रो ने। अगर कंटेंट पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए।